आप में से कितने लोग इस चीज़ को लेकर चैलेंज में हो कि आपकी टीम ज़्यादा सैलरी डिमांड करती है, as a food business owner लोग आपको ज्वाइन नहीं करते या ज्वाइन करते हैं, किसी ने 2000 5000 ज़्यादा दे दिया और छोड़ के चले जाते हैं, और आपको हायर करना ही फर्स्ट प्लेस में बहुत महंगा पड़ता है क्योंकि 25, 30, 50, 55, 60 हज़ार रुपये की सैलरी, ऊपर से उनको स्टे भी देना है, उनको खाना भी देना है, और ये आपसे सहन नहीं हो रहा है, और क्योंकि अभी तो आप बिगनर हो। Let me tell you again, I quote one of our platinum member जिनका नाम है हरकेश शर्मा जी। उनकी लाइन बड़ी अच्छी लगी मुझे तो मैं उनसे ले रहा हूँ ये लाइन, विच इज़, वो कहते हैं कि मेरी टीम मेरे बहुत काम की है बट किसी किसी काम की नहीं। Basically what I have taught in the platinum also is कि अपने कुकिंग सिस्टम को, अपने Food Business को, अपने हर एक ऑपरेशंस को इस तरीके से डिज़ाइन करो किसी को भी सिखाया जा सके, पहली बात, किसी पे भी डिपेंडेंसी ना रहे, दूसरी बात। तीसरा, कल जाना चाहते हो आज चले जाओ। पता है किसी के जाने से आपको दुख नहीं होता है, आपको दुख होता है कि उनके जाने से जो चीज़ें ख़राब होती हैं, ख़राब ना हो चीज़ें तब तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ख़राब क्यों होती है? क्योंकि उसी को आता था वही बनाता था, जैसे बनाता था वैसे बनाता था। अब इसका एक सिंपल आंसर होता है, लोग सोचते हैं एसओपी बनाना, कि लिख लिया आपने कि कैसे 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 क्या क्या बनेगा तो वो चीज़ हो गई। नहीं, अगेन प्रॉब्लम आती है। क्यों? क्योंकि या तो उसको फॉलो नहीं कर रहे होते लोग, या फिर फॉलो कर रहे हैं तो प्रॉब्लम कहाँ आती है कि <laughs> तो अगेन किसी ने और ज़्यादा सैलरी दे दी, आपकी पूरी रेसिपी चली गई बाहर। अब वही सेम आपके सामने आउटलेट खोल लिया, या तो खुद नहीं खोल लिया अपना सामने आउटलेट कि यार ये सब कुछ आता है मुझको। सो अपनी टीम को इस तरह से, जब खासकर कमर्शियल लेवल पे आप कर रहे हो ना, तो प्लीज़ अपनी टीम को इस तरीके से तैयार करो कि लेट से आपका कुकिंग का प्रोसेस है, कुकिंग में आपके मोटे मोटे 20 स्टेप हैं, पाँच पाँच स्टेप्स के बैचेस बना लो कि ये पांच चीज़ें, जैसे मसाला कूटना है, कौन से मसाले कहाँ से कूटते हैं, क्या होता है, ये एक प्रोसेस हो गया। फिर मसाले के बाद अगेन सॉस बनती है, सॉस बनने का एक स्टेप हो गया। सॉस लेट से पिज़्ज़ा की बात कर लेते हैं, सिर्फ पिज़्ज़ा का बेस बनता है वो एक स्टेप हो गया, एंड then ये सारे चीज़ों का कंबाइन करने का एक स्टेप हो गया। तो ऐसे चार अलग अलग बैचेस में आपने कन्वर्ट कर लिया। अब जो पिज़्ज़ा बना रहा है उसको पता है लाल सॉस डलती है इसमें, उसको नहीं पता लाल सॉस में क्या जा रहा है, वो टेस्ट आपका कैसे आ रहा है, जो लाल सॉस आपकी है वो क्या है। अगर आप कंपनी की भी खरीद रहे हो तो उस पर ब्रांडिंग हटाकर आप उसको दूसरे कंटेनर में करके अपनी टीम को दे रहे हो, उसको नहीं पता कि किस कंपनी की है, इसमें आपने क्या मिलाया है, इसमें क्या मिक्सेस किए हैं, जिसकी वजह से आपकी टीम यूज़ तो कर रही है लेकिन वो उस पर ना आप डिपेंडेंट हो क्योंकि वो छोड़ के चली जाए किसी और को भी वही लाल सॉस डालनी है, और ना ही वो आपकी रेसिपी ले जाके अपना स्टार्ट कर रहा है या सामने वाले, क्योंकि वो मांगेगा क्या मुझे काला मसाला चाहिए। काला मसाला ये क्या होता है? <laughs> मुझे लाल सॉस चाहिए। कौन सी लाल सॉस वो तो नहीं पता। और कई बार ऐसा हुआ कि लिटरली गांव से, हतीम गांव से हरकेश शर्मा जी ने 1 करोड़ का बिजनेस किया है, 3 आउटलेट एक्सपेंड कर चुके हैं वो, और एक ही जगह सारे मसाले, सारे ग्रेवी, सारे सॉस तैयार होते हैं और सप्लाई हो जाते हैं तीनों आउटलेट में। अगेन शॉपिंग अलग आदमी कर रहा है, वो शॉप करके कुटवा के ला के इनको दे रहा है, इसके बाद ये यूज़ कर रहे हैं, इनको नहीं पता कि ये क्या यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद ये सप्लाई कर रहे हैं अगर आउटलेट में, उनको नहीं पता कि क्या चीज़ें आ रही हैं उनके पास, एंड वो बस कंबाइन करके देते रहे। How many feel that super? Comment super below this video. और ऐसे अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो कि आप कैसे Food Business स्टार्ट कर सकते हो, अब मॉडल कोई भी हो, लेकिन Restaurant, Cafe, बेकरी, कोई भी मॉडल में बिजनेस प्लान कैसे बनाएं, अगर आप जानना चाहते हो कि पहले स्टेप्स और तैयारी कैसे करनी होगी आपको, आगे एक पैसा कैसे आएगा, तो आपको डेफिनेटली डिटेल में सीखना चाहिए। इसके ऊपर मैं दो घंटे की मास्टर क्लास करने वाला हूँ। नाइन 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 रुपीज़ की वर्कशॉप अभी आपको हो सकता है फ्री में मिल जाए। नीचे जाओ कमेंट्स में फर्स्ट कमेंट देखना, आपको एक लिंक मिलेगा, जाओ रजिस्टर्ड करो। ये फ्री वर्कशॉप आपके लिए है, दो घंटे की लाइव मिलेंगे। And I see you live, bye bye.